नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे राजस्थान के पर्यटन स्थल से संबंधित महत्वपूर्ण 50 प्रश्न। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों जो राजस्थान की जो भर्तियां हैं उनके अंदर पूछे गए हैं या अब पूछे जा सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। आप अंत तक मेरे साथ ये 50 क्वेश्चन एक बार जरूर देखें। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए मित्र हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, राजस्थानपर्यटन का वर्तमान आदर्श वाक्य है। क्या आदर्श वाक्य है? राजस्थानपर्यटन की बात हो रही है। राजस्थान भारत का अतुल्य राज्य, पधारो मारे देश, केसरिया बालम पधारो मारे देश, अतिथि देवो भव। बात हो रही है वर्तमान की, तो वर्तमान में है दोस्तों राजस्थान भारत का अतुल्य देश, अतुल्य राज्य दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान में सर्वाधिक विदेशी पर्यटकों का आगमन किन महीनों में होता है? विदेशी पर्यटक राजस्थान किन महीनों में आते हैं दोस्तों? अक्टूबर से लेकर जनवरी तक। डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। महाराणा प्रताप की 400वीं पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में, उपलक्ष्य पर उनसे संबंधित मेवाड़ क्षेत्र के गोगुंदा, कुंभलगढ़, चावंड, हल्दीघाटी व दिवेर को पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित करने की योजना कौन सी है दोस्तों? कौन सी योजना है? मेवाड़ कॉम्प्लेक्स योजना। जो ऑप्शन बी है वो आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थानपर्यटन विकास निगम की स्थापना किस वर्ष हुई? राजस्थानपर्यटन विकास निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ उनासी में। ऑप्शन सी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच है, राज्य सरकार द्वारा जयपुर व झालावाड़ जिले में स्थित बौद्ध स्थलों एवं पुरा स्थलों के विकास हेतु जो योजना बनाई गई है वह है, कौन सी योजना है? जयपुर और झालावाड़ जिले के अंदर जो बौद्ध स्थल है और पुरा स्थल है उनके विकास के लिए कौन सी योजना बनाई गई है? बुद्धा सर्किट। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह है, अजमेर स्थित सोनी जी की नसियां हैं। सोनी जी की नसियां हैं दोस्तों, वो एक जैन मंदिर है। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। वराह मंदिर, रंगनाथ जी, गुलाब की खेती, ब्रह्मा मंदिर, रत्नागिरी, रत्नागिरी पहाड़ी, राता डूंगर, मान महल, गोघाट इत्यादि का संबंध है। कहां के स्थल है दोस्तों? ये पुष्कर के हैं। ऑप्शन सी सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सभी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गंगाबाई की छतरी जिस जिले में है वह है, कौन से जिले में है गंगाबाई की छतरी? भीलवाड़ा में।
ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखते हैं दोस्तों, सवाई भोज मंदिर आसिंद में है, सही है, सुमेलित है। राव अमर सिंह राठौड़ की छतरी नागौर के अंदर है। दधिमती माता का मंदिर गोट मांगलोद नागौर में है, लेकिन डिग्गी कल्याण जी बूंदी यह गलत है दोस्तों। तो आपका डी ऑप्शन यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, पीपाजी की गुफा स्थित है। पीपाजी की गुफा कहां पर है दोस्तों? टोडा के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पीपाजी की गुफा कहां पर है? टोडा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गणेश पोल, माहुटा, शीश महल एवं जलेब चौक इत्यादि स्थित है कहां पर? आमेर के अंदर। आमेर का किला जयपुर के अंदर स्थित है गणेश पोल, मावटा, शीश महल, जलेब चौक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मुस्सी महारानी की छतरी कहां पर स्थित है? मुस्सी महारानी की छतरी अलवर के अंदर। सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ढूंढाड़ अंचल का वह गांव जहां पर पुरातात्विक महत्व की चांदी बावड़ी, हर्षद माता का मंदिर एवं मूर्ति शिल्प दर्शनीय है। ढूंढाड़ अंचल का कौन सा गांव है दोस्तों? वो आभानेरी। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। यहां पे दोस्तों चांद बावड़ी है, मैंने चांदी बावड़ी बोल दिया था, चांद बावड़ी ध्यान रखना, यहां पे चांद बावड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सीकर जिले का वह तीर्थ स्थल कस्बा जहां स्थित मंदिर में भगवान श्री कृष्ण की पूजा शिष्य के रूप में की जाती है। सीकर जिले का कौन सा है दोस्तों? खाटू श्याम जी। ऑप्शन सी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सयानन डूंगरी तीर्थ स्थित है कहां पर? कहां पर है दोस्तों? चूरू के अंदर। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नागेश्वर महादेव मंदिर स्थित है। नागेश्वर महादेव मंदिर श्री गंगानगर के अंदर। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गोगा जी की समाधि गोगा मेड़ी, गोगा जी की समाधि गोगा मेड़ी स्थित है नोहर के अंदर। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बीकानेर में स्थित वह महल जो अपनी स्वर्णिम मीनाकारी एवं स्थापत्य के लिए जाना जाता है, कौन सा महल है दोस्तों? अनूप महल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जो अनूप महल है यह स्वर्णिम मीनाकारी और स्थापत्य कला के लिए जाने जाने वाला महल है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राजस्थान का ताजमहल कहलाने वाला जसवंत थड़ा स्थित है। कहां स्थित है जसवंत थड़ा? जोधपुर के अंदर, राजस्थान का ताजमहल। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
निम्न में से कौन सा पूरा पर्यटक स्थल बाड़मेर ज़िले में स्थित नहीं है? कौन सा नहीं है इनमें से बाड़मेर ज़िले में स्थित? भीनमाल दोस्तों, भीनमाल है बाड़मेर में स्थित नहीं है। खेड़, किराड़ू, जसोल ये तीनों बाड़मेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जालोर ज़िले में जसवंतपुरा के निकट स्थित सुंधा माता मंदिर में जिस देवी की पूजा अर्चना की जाती है वह है। सुंधा माता मंदिर में किस देवी की पूजा अर्चना की जाती है दोस्तों? सुंधा माता मंदिर में चामुंडा माता की। सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। वरमाण का सूर्य मंदिर किस ज़िले में स्थित है? सिरोही के अंदर। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नक्की झील, गुरु शिखर, सारणेश्वर महादेव एवं अदर देवी मंदिर किस ज़िले में स्थित है? किसमें है दोस्तों नक्की झील, गुरु शिखर? सिरोही ज़िले में। तो सारणेश्वर और अदर देवी माता मंदिर भी कहाँ है? सिरोही में। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गढ़सीसर तालाब जैसलमेर का कलात्मक प्रवेश द्वार जिस नगर वधु से ने बनाया वह थी। कौन सी नगर वधु ने बनाया था गढ़सीसर तालाब का प्रवेश द्वार दोस्तों? किसने? टिल्लो ने। ऑप्शन सी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत के प्रमुख स्थापत्य नमूनों में से एक रणकपुर जैन मंदिर राज्य के किस ज़िले में स्थित है? रणकपुर जैन मंदिर कौन से ज़िले में है दोस्तों? पाली के अंदर। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हल्दी घाटी दर्रा, घेवर माता मंदिर, चार भुजाजी, श्रीनाथ जी, देवगढ़, देवीगढ़ के महल, लक्ष्मण झूला, सावित्री तीर्थ, कुंभलगढ़ दुर्ग का संबंध राज्य के किस ज़िले से है? कितनी पर्यटन स्थल है यहाँ पे जो एक ही ज़िले से संबंधित है? तो कौन सा जिला है? राजसमंद। सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, सज्जनगढ़ के महल स्थित है कहां पर? उदयपुर में। सज्जनगढ़ के महल कहां स्थित है? उदयपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सा स्थान चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? इनमें से कौन सा स्थान है जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है दोस्तों? देखते हैं। श्रृंगार चौरी है, कुंभा महल है, कीर्ति स्तंभ है, सांवलिया जी का मंदिर है जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में नहीं है। तो डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, काका जी की दरगाह, भंवर माता का मंदिर, गौतमेश्वर धाम, बमोतर तीर्थ, छोटी माजी साहिबा का किला एवं जाखम बाँध किस ज़िले में स्थित है? कौन से में है? प्रतापगढ़ में। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मुस्लिम दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख तीर्थ स्थल गलियाकोट किस जिले में स्थित है? गलियाकोट किस जिले में है? डूंगरपुर। सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अर्थुणा बांसवाड़ा का प्राचीन नाम है। क्या नाम है अर्थुणा का प्राचीन नाम? अथुणक। ऑप्शन ए सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, केशोराय पाटन मंदिर बूंदी समर्पित है कौन से भगवान को? भगवान श्री कृष्ण को। केशोराय पाटन के अंदर जो मंदिर है बूंदी के अंदर, वो भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गेपरनाथ मंदिर, चंबल पुल, बाडोली का शिव मंदिर, भीम चौकी, भीम चौकी है दोस्तों, चोरी नहीं है, भीम चौकी, सर्प उद्यान इत्यादि का संबंध किस जिले से है? कौन से जिले से है? कोटा से। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। डग व डग एवं कोलवी की बौद्धकालीन गुफाएं स्थित है कहां पर? झालावाड़ में। ऑप्शन डी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बारां जिले में स्थित शायरियों का प्रमुख तीर्थ स्थल है कौन सा है दोस्तों? सीतामाड़ी। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ब्रह्मा जी का दूसरा मंदिर कहां स्थित है? ब्रह्मा जी का दूसरा मंदिर है वो कहां पर स्थित है? आसोतरा के अंदर। सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रथम कहां है ब्रह्मा जी का मंदिर? पुष्कर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत का मक्का के नाम से प्रसिद्ध है। भारत का मक्का, भारत का मक्का ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर, भारत का मक्का दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मीरा दातार की दरगाह किस दुर्ग में स्थित है? कौन से दुर्ग में है? तारागढ़ दुर्ग के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अढ़ाई दिन के झोंपड़े का निर्माण किसने करवाया था? अढ़ाई दिन के झोंपड़े का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नौगांवा के जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? नौगांवा के जो जैन मंदिर है वो किस जिले में स्थित है दोस्तों? अलवर के अंदर। ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, उत्तर भारत की एकमात्र सूर्यपीठ कहां स्थित है? उत्तर भारत की एकमात्र सूर्यपीठ कहां है? सुरानी धाम सूर्य मंदिर के अंदर। डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। उषा मंदिर बयाना भरतपुर में स्थित है तो उसे मस्जिद है।
मस्जिद कहाँ है दोस्तों? बयाना के अंदर ही। ए ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, सांख्य दर्शन के प्रणेता कपिल मुनि का आश्रम स्थित है। कहां पर स्थित है कपिल मुनि का आश्रम? कोलायत के अंदर। सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सिंहारूढ़ गणपति का मंदिर कहां स्थित है? सिंहारूढ़ गणपति का मंदिर है वो कहां स्थित है दोस्तों? बीकानेर के अंदर। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अर्थूणा के प्राचीन मंदिरों का संबंध किस वंश से है? अर्थूणा के जो प्राचीन मंदिर है उनका वंश परमार वंश में जो संबंध है वो परमार वंश से बताया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान के मिनी माउंट के नाम से, मिनी माउंट के नाम से प्रसिद्ध है, मिनी माउंट के नाम से हल्देश्वर महादेव सिवाना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, प्रतिहार कालीन महामारू शैली से निर्मित मंदिर है। प्रतिहार कालीन महामारू शैली से निर्मित मंदिर हर्षद माता मंदिर आभानेरी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मातरकुंडिया के प्राचीन मंदिरों को कहते हैं, क्या कहते हैं? राजस्थान का हरिद्वार। सी ऑप्शन सही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान का सर्वाधिक प्राचीन ज्ञान मंदिर है कौन सा? शीतलेश्वर महादेव मंदिर झालावाड़। और चलते हैं दोस्तों अंतिम क्वेश्चन की ओर। सुंधा माता का मंदिर किसके निकट है जहां पर राजस्थान का पहला रोपवे शुरू किया गया है? किसके निकट है सुंधा माता का मंदिर? जसवंतपुरा के। डी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। अगर मित्रों कोई सा भी क्वेश्चन है जिसमें आपको कुछ संशय है या कुछ दिक्कत है तो कमेंट जरूर करें। एक बार सभी कमेंट करके बताएं कि ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे। अगर आपको ये क्वेश्चन पसंद आए तो वीडियो को लाइक, अपने सभी मित्रों के पास शेयर जरूर करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।